एक छोटे से गांव में एक प्यारी सी काली बिल्ली बिल्लू और एक समझदार कुत्ता टॉमी रहते थे। बिल्लू बहुत ही चालाक और चंचल थी, जबकि टॉमी बहुत ही वफादार और ईमानदार था। दोनों एक ही घर में रहते थे और अक्सर एक दूसरे के साथ खेलते रहते थे। बिल्लू और टॉमी की दोस्ती बहुत ही गहरी थी और गांव के लोग उनकी इस अनोखी दोस्ती की मिसाल दिया करते थे। बिल्लू की नजरें हमेशा खाने पर रहती थी। उसे हर वक्त कुछ न कुछ खाने की तलाश रहती थी। वहीं टॉमी का काम था घर की रखवाली करना और अपने मालिक की हर आज्ञा का पालन करना। एक दिन बिल्लू ने सोचा कि अगर वह एक बार रसोई में घुस जाए तो उसे स्वादिष्ट मांस का एक टुकड़ा चुराने का मौका मिल सकता है। लेकिन उसे पता था कि टॉमी हमेशा दरवाजे पर पहरा देता रहता है और उसे अंदर नहीं जाने देगा। एक दिन बिल्लू ने टॉमी से कहा, टॉमी भाई, आज मैं तुम्हें एक खेल सिखाऊंगी। हम दोनों इस खेल में बहुत मजा करेंगे। टॉमी को बिल्लू के खेल में हमेशा मजा आता था, तो उसने खुशी खुशी मान लिया। बिल्लू ने टॉमी को एक पेड़ के पास ले जाकर कहा, देखो टॉमी, यह खेल बहुत मजेदार है। हमें इस पेड़ पर चढ़ने का अभ्यास करना है। टॉमी ने बिल्लू की बात मानी और पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने लगा। वह मेहनत कर रहा था और बिल्लू उसे प्रेरित कर रही थी। इस बीच बिल्लू ने मौका देखकर रसोई की ओर दौड़ लगा दी। उसने दरवाजे के पास पहुंचकर देखा कि वहां कोई नहीं है। वह तेजी से अंदर गई और मांस का एक बड़ा टुकड़ा अपने मुंह में दबाकर वापस बाहर आ गई। जब टॉमी ने देखा कि बिल्लू वापस आ गई है तो उसने पूछा, बिल्लू तुम कहाँ गई थी? बिल्लू ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो बस पानी पीने गई थी। टॉमी ने उसकी बात मान ली और खेल में फिर से लग गया, लेकिन यह बात ज्यादा दिन छिपी नहीं रह सकी। घर के मालिक ने देखा कि रसोई से मांस गायब हो गया है। उन्होंने सोचा कि यह किसी जानवर का काम हो सकता है, लेकिन कौन? उन्होंने टॉमी को डांट लगाई कि वह अपनी जिम्मेदारी ठीक से नहीं निभा रहा है। टॉमी को बहुत बुरा लगा। उसे समझ में नहीं आया कि उसने कहाँ गलती की है। वह बिल्लू से पूछने गया, बिल्लू क्या तुमने देखा कि कौन मांस चुरा कर ले गया? बिल्लू ने आंखें चुराते हुए कहा, मुझे नहीं पता टॉमी, हो सकता है कोई चूहा हो। टॉमी ने सोचा कि शायद बिल्लू सही कह रही है। अगले कुछ दिनों तक भी रसोई से खाने की चीजें गायब होती रहीं। मालिक को शक हुआ कि यह जरूर बिल्लू का काम है।
उन्होंने बिल्लू को पकड़ने के लिए एक चाल सोची। एक दिन उन्होंने रसोई में बहुत सारा मांस रख दिया और दरवाजे के पास छिपकर बैठ गए। उन्होंने देखा कि बिल्लू धीरे धीरे अंदर आई और मांस चुराने लगी। उन्होंने तुरंत बिल्लू को पकड़ लिया और उसे डांटने लगे। बिल्लू ने बहुत माफी मांगी और कहा कि वह आगे से ऐसा नहीं करेगी। मालिक ने उसे माफ कर दिया, लेकिन उसे समझा दिया कि चोरी करना बहुत बुरी बात है। बिल्लू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने टॉमी से माफी मांगी और कहा, टॉमी, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें धोखा देकर रसोई में मांस चुराती थी। अब मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। टॉमी ने बिल्लू को माफ कर दिया और कहा, बिल्लू, हम दोस्त हैं। दोस्ती में गलती माफ होती है, लेकिन हमें एक दूसरे पर भरोसा करना चाहिए। इस घटना के बाद बिल्लू और टॉमी की दोस्ती और भी मजबूत हो गई। बिल्लू ने चोरी करना छोड़ दिया और अब वह टॉमी के साथ मिलकर घर की रखवाली करने लगी। दोनों मिलकर हर काम करते और गांव के लोग अब उनकी दोस्ती की और भी ज्यादा तारीफ करने लगे। गांव में अब बिल्लू और टॉमी की कहानी एक मिसाल बन गई थी। बच्चों को यह कहानी सुनाई जाती थी ताकि वे सीख सकें कि ईमानदारी और दोस्ती कितनी महत्वपूर्ण होती है। बिल्लू और टॉमी ने भी समझ लिया था कि सच्ची दोस्ती में ईमानदारी और विश्वास का होना बहुत ज़रूरी है।